नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रवीण और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Legal Raasta में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे EPR यानी कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। EPR को CPCB यानी कि Central Pollution Control Board द्वारा रेगुलेट किया जाता है। EPR का मतलब होता है कि जब कोई कंपनी या मैन्युफैक्चरिंग किसी प्रोडक्ट को बनाता है तो उस प्रोडक्ट से जुड़ी कुछ जिम्मेदारियां भी उस कंपनी की होती हैं। इस जिम्मेदारी का एक हिस्सा ये भी होता है कि जब उस प्रोडक्ट का यूज़ खत्म हो जाता है और वो प्रोडक्ट कचरा बन जाता है तो उस कंपनी को उस कचरे का भी सही प्रबंधन करना होता है। इसका मतलब कि कंपनी या मैन्युफैक्चरर उस कचरे को रिसाइकल करे या फिर किसी दूसरे तरीके से डिस्पोज करे ताकि वो कचरा environment को नुकसान ना पहुंचाए और environment को सुरक्षित रखा जा सके। EPR का पर्पस होता है कि मैन्युफैक्चरर अपने बनाए गए प्रोडक्ट के बदले में कचरे का प्रबंधन करने में भी जिम्मेदार बने और environment को सेफ रखे। EPR हमारे लिए किस तरह से जरूरी है ये मैं आपको इन पॉइंट्स के थ्रू बताता हूँ। Environmental sustainability, EPR environment sustainability को प्रमोट करता है और इसका मुख्य उद्देश्य है कि जिन प्रोडक्ट या पैकेजिंग मटेरियल से वेस्ट पैदा होता है उसका मैनेजमेंट सही तरीके से हो ताकि environment पर फर्क ना पड़े। वेस्ट रिडक्शन, EPR के तहत मैन्युफैक्चरर को अपने प्रोडक्ट और पैकेजिंग मटेरियल के एंड ऑफ लाइफ मैनेजमेंट का भी जिम्मेदार बनना पड़ता है। इससे वेस्ट जनरेशन कम होती है और रिसाइकलिंग और रीयूज को बढ़ावा मिलता है। Resource conservation, EPR resource conservation को भी प्रमोट करता है। जब मैन्युफैक्चरर अपने प्रोडक्ट के डिजाइन में सस्टेनेबल मटेरियल का उपयोग करते हैं और उनका रिसाइकलिंग और रीयूज को प्रमोट करते हैं तो ये नेचुरल रिसोर्सेज को बचाने में मदद करता है। Public health benefit, proper waste management and recycle जो EPR के तहत होता है पब्लिक हेल्थ को भी सुधारता है। कचरे का सही ढंग से प्रबंधन करके पॉल्यूशन और हेल्थ प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। रेगुलेटरी कंप्लायंस, कुछ देशों में EPR लीगल रिक्वायरमेंट के रूप में होता है। मैन्युफैक्चरर को EPR गाइडलाइंस और रेगुलेशन के अनुसार अपने प्रोडक्ट को डिजाइन और मैनेज करना होता है और अगर वो इससे चूकते हैं तो उन पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अब बात करते हैं कि EPR को अप्लाई करने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए आपको मैन्युफैक्चरर की रजिस्ट्रेशन या licensing, EPR plan, annual reports और आपकी मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से आपसे कई डॉक्यूमेंट्स मांगे जा सकते हैं। EPR का रजिस्ट्रेशन हर देश में अलग-अलग तरीके से किया जाता है। अगर आप भी EPR registration करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.legalrasta.com पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। वहां से आपको पूरी तरह से हेल्प मिल जाएगी। या फिर आप eight seven five triple zero eight five eight five पर कॉल करके भी हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। साथ ही आप contact at the rate legal Raasta dot com पर मेल करके भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लीगल रास्ता पिछले दस सालों से कई कंपनियों को EPR दिलाने में मददगार रहा है। तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और साथ ही लीगल रास्ता को सब्सक्राइब करें।